के अगनी पत्की जिसके लिए अब हर पार्टी ने अपनी पूरी ताकत जोग दी है यूपी में आखरी चनल के रण में 19 माई को पुर्वांचल की 13 सीटों पर मतदान होना है लोग सभाग चुनाव साथवे चनल के अपने आखरी पड़ाव पर पहुंच चुका है उत्तर प्रदेश के लिहाज से ये चनल इसलिए भी महत्पूर्ण है तो कि इस चनल में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लोग सभाग शित्र वारारती से लेकर मुख्य मंत्री योगी आधितनात के गड़, गोरख पूर्तक और साथी प्रियंका गांधी जैसे दिगजों की साख दाउपर है साथवे चनल के होने वाले मदान के लिहाज से इस इलाके में वोट और सीट का समीकर्ण जानना बेहत दिल्चस होगा इन सीटों में से ज्यादतर सीटें देश की राजनीत के लिए बहुत एहम मानी जा रही हैं आई आपको बताते हैं कि किन सीटों पर मुकाबला होगा आखरी चरण में तेरा सीटों पर मुकाबला वारंडसी, महराज गंज, देवरिया, सलेमपूर, मिर्जापूर, गोरकपूर, रॉबर्स गंज, बासगाओ, चंदौली, घोसी, बलिया, कुशी नगर, घाजीपूर में धोगा मतदान इन सीटों पर किसी कहां टककर है, आई आपको ये भी वताते हैं मिर्जापूर में अनुप्रिया पटेर और ललिटेश त्रिपाठी में टककर है चंदौली में महेनाथ पांडे और संजर सिंग चोहान में मुकामला है कुशी नगर में आरपियन सिंग के सामने विजेपी और गडबंदन की चुनौती है बल्या में विजेपी और एसपी के बीच मुकाबला है धोसी में हर नरायन और अतुल कुमार में टककर है काशी में पियम मोदी की प्रतिष्ठा दाओं पर है गोरगपुर में भी विजेपी के सामने गडबंदन की चुनौती है आखरी चनल के साथ ही लोगसभा चुनौत का दंगल समाप्थ हो जाएगा और नजरे नतीजों पटिकेंगी कि आखिर जन्ता ने किसे मौका दिया और किसकी उमीदें अधूरी रह जाएगी ब्यूरो रिपोर्ट भारत माचार तो चुनावी शोर अब थम चुका है लेकिनों से पहले पूरवांचल की सीटों पर सीम योगी धुआधार प्रचार करते नजर आए शुक्रवार को उन्होंने गोरगपुर और बलिया में चुनाव प्रचार किया और विपक्ष पर हमला बोला तो बीजेपी की उपलब्धी भी जम कर गी नए आखरी लड़ाई के लिए प्रचार धुआधार सीम योगी की गोरगपुर और बलिया में जनसभा लौ एन ओरडर पर पहले की सरकारों पर वार पूर्वांचल में आखरी लड़ाई 19 मई को होनी है जिसके लिए 17 की शाम को प्रचार का शोर्थ हमने से पहले सीम योगी ने गोरगपुर और बलिया में बीजेपी प्रत्याशों के लिए प्रचार किया गोरगपुर में सीम योगी ने कहा विभाजन की राजनीत से कल्यान नहीं होगा बीजेपी में सबका साथ सबका विकास है कठबंधन केवल 23 मई तक है कानून व्यवस्था पर पहले कि सरकारों पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश से गुंदों का पलायन हो चुका है वही बलिया में सीम योगी ने रैली के दोरान मोधी सरकार की उपलब्धियां गिनाते हुए फिर से मोधी सरकार के लिए वोट मांगा योगी ने कहा कि बलिया देश को मजबूत बनाएगा कांग्रेस पर हमला बोलते हुए योगी ने कहा कि गरीब के लिए कांग्रेस ने कभी नहीं सोचा हम सब की पहली प्राद्मिक्ता विकास होनी चाहिए लेकिन भाईो बेनों जिने विकास अच्छा नहीं लगता जिने देश की सुरक्सा अच्छी नहीं लगती जिने देश का सम्मान अच्छा नहीं लगता वे लोग देश के इन पर कारण बाधा पैदा करना चाहते हैं पूरवांचल की सीजों पर बीजेपी के परचम को कायम रखने के लिए योगी हर सीट पर पूरा जोर दिखा रहे हैं गोरतपुर की सीट उनकी प्रतिष्ठा से जुड़ी है तो योगी कहां कोई कोर कसर छोड़ने वाले ब्यूरर रिपोर्ट भारत समाचार तो अब लोग सभा का दंगल समाप्ति की ओर है और आखरी चड़ में गडबंदन ने पूरी ताकत दिखाते हुए मिर्जापुर चंदॉली में जन सभा को संबोधित किया और बीजेपी की